नागरिकता संशोधन कानून के विरोध के दौरान उत्तर प्रदेश में हिंसा फैलाने में पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया यानी PFI की अहम भूमिका सामने आने पर PFI के खिलाफ शिकंजा कसा गया है। प्रदेश में अब तक चार दिनों में पुलिस ने PFI के 108 सदस्यों को गिरफ्तार किया है। इसमें पांच तो बेहद सक्रिय हैं। उत्तर प्रदेश के कार्यवाहक डीजीपी हितेश चंद्र अवस्थी के साथ अपर मुख्य सचिव मुख्य सचिव गृह अवनीश अवस्थी और साथ ही एडीजी कानून व्यवस्था पीवी रामशास्त्री ने आज प्रेस कॉन्फ्रेंस कर बताया है कि नागरिकता संशोधन कानून के विरोध में अलीगढ़, लखनऊ, कानपुर और मेरठ में हिंसा के मामले में पुलिस बेहद सक्रिय है। इस मामले में लखनऊ, कानपुर, सीतापुर, मेरठ, गाजियाबाद और शामली में पॉपुलर फ्रंट ऑफ इंडिया के सक्रिय सदस्यों की धरपकड़ शुरू की गई। बीते चार दिन में कानपुर समेत तेरह जिलों में 108 सक्रिय सदस्यों को गिरफ्तार किया गया है। प्रदेश में 19 और 20 दिसंबर को CAA के विरोध में हुई हिंसा के मामले में ये काफी बड़ी कार्रवाई है। इससे पहले पुलिस ने PFI के प्रदेश अध्यक्ष वसीम अहमद समेत PFI के 25 सदस्यों को गिरफ्तार किया था। कार्यवाहक डीजीपी हितेश चंद्र अवस्थी ने बताया है कि अभी तक PFI के 108 लोगों को पकड़ा गया है और अब इनके और अब इनके शीर्ष कार्यकर्ता पर शिकंजा कसने के लिए अन्य एजेंसी से भी लगातार बात चल रही है।